कहो मैं हम हिंदू हैं स्वामी वेकानन ने एक बात कही थी कि गर्व से कहो हम हिंदू हैं स्वामी वेकानन तो सामप्रदाइग नहीं थे स्वामी वेकानन तो किसी पाल्टी के नहीं थे स्वामी कब वेकानन ने तो भारत का प्रदुनित्तों किया था पूरी दुनिया के कश्मीर से बिस्तियापित होता है उसे कश्मीर से निकाला जाता है एक भी बार इस सदन में चर्चा नहीं होती है लोगों का मूनी खुलता जब कश्मीर से 3.600.000 किस संख्या में कश्मीर बंडित निकाले जाते हैं अब यह लोग नहीं बोलते, पिसले 2012 में असम के अंदर तीन महिनों तक बोडो चंचाती के लोगों को मारा जाता रहा, कोई नहीं बोला, मौदे, कोई नहीं बोला, जम्मु कस्मीर के बाद, जम्मु कस्मीर के हिंदों के मारने पर तस्मीरी पंडितों को उनके घरों से बेदखल कर दिया गया, एक भी बार यह लोग बोले नहीं, इनको फीड़ा नहीं हुई, दुनिया के अंदर यह अपने अपने बिर्ला उधारन था, जहां पर अपने ही देश में अपने जानने वाले लोग बिस्ट्यापी ठोकर के खाना पदोस की चिंदगी चीरे हैं, उस सर्मना घटना की निंदा एक भी बार इन लोगों नहीं की, मुंबई के गंगों पर यह लोग मौन रहे, जमसेदपुर और भागलपुर के गंगे कांग्रेस के समय हु चानेर इस देश की धर्म और संस्क्रुदिर इस देश की समाच को बचाने में बहुत महत्वपूर थी, उन सिप्पों के कतल याम पर भी इनको सर्मन महसूस नहीं होती है, और आपे लोग इस देश के अंदर बात करते हैं सामपरदाइक सहार्द की, इनका पुरा चेरा साम परताइक एसेंडे से रंगा हुआ है, और इसलिए बंदो मौदे इस देश के अंदर असम में क्या हो रहा है, बैंगला देशी घुस पैटिये इन लोगों के अपने हो गए, और इस देश में लाखों वर्ष्टों से रहने वाला संधाय बराया हो गया, इस देश के अंदर मौदे आसम में बंदो के सी घुस पैटियों के कारण, कोकरा चाड़ है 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 और इस देश के अंदर इसलिए क्या है Sir, under rule 376, sir, the honorable member while giving statement in his speech, he mentioned about communal rights, I request you that 2011 he has given a figure, those are wrong figures he has completely forgotten 10 to 2013 no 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 my question was there sir you know you have no no you cannot you cannot you cannot give wrong figures Gujarat was the highest number for the Madhya Professor yes I have a I have my I have my question over here answer no no I request you to check the record please please sir please please take it please save no no please see I I need my leg and his leg, and my leg please see the member is speaking and giving some figures you are disputing that figures no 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 in your speech you can say there is no ruling there is no during your speech you can speak you reply that during your speech you can counter it when your term comes when your term comes you can at that time can dispute it continue you are connecting on counter अपाद्धेक्स मौद है सच्चाई कडवी होती है और कडवी सच्चाई ये लोग स्विकार करने को तयार नहीं क्योंकि ये लोग उस बिमारी से स्वें तरस्त हो चुके हैं जो बिमारी नोंने पुरे देश को दी है और इसलिए ये लोग उस सच्चाई को स्विकार नहीं कर सकते कस्मीरी बंडितों के निस्कासन पर और कस्मीर पे हुए अक्तिया चार पर ये लोग मौन थे वे तो हजार ग्यारा बारे में असम के अंदर देख रहा था तीन महीनों तक लगाता और दंगे होते रहे इन लोगों ने एक भी बार सदन में चर्चा महीं कराई असम चलता रहा और तो और कॉंग्रेस के लोग एक बार तो असम के ये मुख्यमंत्री को असम के अंदर आग कोकराचार, बुब्री, जिराग और बरबेटा चिले जो हिंसा की सरवाधिक चपेट में हैं वे सरवाधिक चपेट में जो जिले हैं वे इसलिए हैं क्योंकि बांगला देशी गुस्पेटी वहाँ पर आकर के जमीनों पर कबजा किये हैं इन लोगों ने वर्क परमिट के साथ-साथ उनके रासन काड बनाए हैं और बेस्तरमी के साथ देश के साथ खिलवाड इनों ने हुआ पर उनके साथ करवाया हैं मोदे और तोर हम किसी और बात में नहीं जाना चाहते हैं मैं पूछना चाहता हूं कॉंगरेस से और कॉमनिस्टों से भी कोयम बटूर और बैंगलूर धमागों का जो अभ्युक्त है उस दुर्दान्त आतंगबादी के लिए बिधान सभा का सत्र स्पेसल सत्र बुलाया जाता है दोनों जल एक साथ मिल करके पील करते हैं कि इसको छुडवाओ क्या यही स्टेकलर है क्या इनका यही स्टेकलर एजेंडा है क्या यही इस देश में यही स्टेकलरिजम है और इस देश के अंदर इस देश के अंदर मौदे इस देश के अंदर क्या हुआ था हम भूले नहीं मौदे 11 अगस्त 2012 को मौदे के आजाद मैदान में जो कुछ हुआ मौदे आजाद मैदान की घटना क्या थी आजाद मैदान में रोयांग मुस्लिम जो बर्मा में थें उनके बीच में और वहां के बौद्दों की बीच में वहां पर हिंसा हुई दंगे हुई ये मामला मैनमार का है भारत का नहीं लेकिन मैनमार की घटना में दंगा का होता है आजात मैदान मुंबई में ये लोग मौन रहते हैं वहाँ से इसमारक तोड़ा जाता है फुलिस के जवानों को मारा जाता है मीडिया कर्मियों को मारा जाता है उनके साथ साथ पूरे में दंगे हुए उनके साथ उत्तर प्रदेश के अंदर बरेली में, लखनों में, कानपूर में, इलाबाद में दंगे हुए ये लोग मौन रहे, इन लोगों ने कभी उस पे आवास नहीं लगाई ये लोग मौन रहे उस घटना पर, ये वही लोग हैं, जो आजात मैदान की घटना पर मौन थे और बाबा राम देव पर उन सत्यागरियों पर ये लोग रामला मैदान पर लाठी चार्ज करके बिस्रमी के साथ, बंदे मात्रम का कान करने वाले लोग अगरने वाले देश भक्तों पर लाठी चार्ज करते हैं ये लोग देश के अंदर सामपरदाई घिंसा की बात करते हैं, सामपरदाई घिंसा किसने फैलाई है, कौन फैला रहा इस देश के अंदर कौन इस देश के दिन्र सचर कमेटी के नाम पर समाच को बांटने का कारिक कर रहा है इन लोग अने साम परदाई कादार पर 1947 में देश को पांटा है और आजपना देश को बांटने की साजिस के तोथ पाकिस्टान के सेंटे पर ये लोग कारिक कर रहे हैं और इसलिए मौद है जब उत्तर प्रदेश के अंदर की जो घटनाएं आई हैं उन घटनाओं पर अगर आप रिजर डालेंगे मौद है जो घटनाओं के बारे में अगर मैं आपके सामने द रखू जो घटनाएं अपने आप में चौकाने वाली घटनाएं हैं और चौकाने वाली घटनाएं कितने खतरनाक हैं